नारी ने दुनिया को जब से सम्मान दिया, नारी ने दुनिया को जब से सम्मान दिया, नारी ने अपनी ताकत को पहचान लिया है। नारी ने दुनिया ने, नारी को दुनिया ने जब से सम्मान दिया है, नारी ने अपनी ताकत को पहचान लिया है। अबला से बन गई है सबला देखो, अबला से बन गई है सबला देखो, सच है नारी ने जग पर बड़ा एहसान किया है। गुड इवनिंग, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, सभी का स्वागत है आज के इस वेबिनार में, स्नो वेबिनार, जहां पे महिला, जितने भी SHPL की महिलाएं हैं, लेडीज हैं, वो आकर के अपने सक्सेस के बारे में हमारे साथ शेयर करती हैं, रूबरू होती हैं, अपनी ताकत बताती हैं कि आज हर एक महिला एक पुरुष से कंधे से कंधे मिला करके चल रही है और ये SHPL की ताकत है और ये SHPL का जादू है। SHPL <clears throat> हमेशा महिलाओं की इज्जत करता आया है, महिलाओं का सम्मान करता आया है। और अभी एक बहुत खास बात भी हुई है, भारत सरकार भी चाहती है कि उनकी असेंबली में एक तिहाई जो जनसंख्या है वो महिलाओं की होनी चाहिए, ताकि महिला और ताकतवर बने। आज महिलाओं पे पूरा देश फोकस कर रहा है, पूरा देश फोकस कर रहा है, लेकिन SHPL तो पिछले डेढ़ साल से हम ये सेशन कर रहे हैं महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए, महिलाओं की ताकत को देखने के लिए। और आज बहुत सारी महिलाएं SHPL में काम करके अपना और अपने घर वालों का सपना पूरा कर रही हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है as a as a women यहाँ पर काम करना और अपने आप को इस मुकाम तक पहुंचाना और किस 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 स्ट्रगल से लेकर के इस मुकाम तक पहुंचाना, क्योंकि आज भी भारत देश में मानसिकता है कि एक महिला काम करती है तो कई सारे उसके मतलब निकाले जाते हैं, कई तरीके की बातें होती हैं, लेकिन SHPL में ऐसी कई सारी महिलाएं हैं जो इन स्ट्रगल से बाहर निकल करके यहाँ पर एक सफल महिला के रूप में अपना और अपने परिवार के सपनों को सपनों को पूरा कर रही हैं। तो चाहते हैं आप ऐसी महिलाओं से मिलना, तो ज़रूर इन बॉक्स में यस लिख करके भेजिए कि हाँ ऐसी महिलाओं से हम मिलना चाहते हैं, रूबरू होना चाहते हैं और उनको सुनना चाहते हैं। ओके, that's great. <clears throat> अच्छा, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ना भी कह रहे हैं, मुझे उनकी मानसिकता नहीं समझ में आ रही है, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पर हर एक इंसान की मानसिकता उसके जवाब से, उसके एक्सप्रेशन से पहचानी जा सकती है। खैर, हम आगे बढ़ते हैं। बहुत सारे लोग चाहते हैं सुनना, बहुत सारे लोग चाहते हैं उनको जानना। तो चंद शब्दों के साथ आज के जो हमारे गेस्ट हैं, जो गेस्ट महिला हैं, जिन्होंने खुद का तो अकेले खड़े होकर के खुद के तो बहुत सारे सपने पूरे करे और अपने परिवार के भी सपने पूरे कर रहे हैं, राइट। ऊँचे ओहदों पर खुद को बिठा लेना, ऊँचे ओहदे पर खुद को बिठा लेना, बेशक बेशक खूबसूरत लिबास से खुद को सजा लेना, बेशक खुद खूबसूरत लिबास से खुद को सजा लेना, नेक कामों से दौलत कमाना, नेक कामों से दौलत कमाना खूब कोई हर्ज नहीं, बस तू नारी है अपनी असलियत को बचा लेना। आज नारी नारी को काम करने से रोका जाता है, सिर्फ ये सोचा जाता है कि वो घर का काम करने के लिए बनी है, उन्हें सिर्फ घर के घर की देखभाल करनी है, वो बाहर का काम करने के लिए कमजोर है, इतनी ताकतवर नहीं है। लेकिन आज की तारीख में एक पायलट भी नारी है, एक आ, आ, कार ड्राइवर भी नारी है। आज वो सारे काम कर सकती है जो एक पुरुष कर सकता है। और SHPL में भी आज पुरुषों को तगड़ा जवाब दे रही है हमारी नारियाँ, और उनमें से एक नारी आज हमारे साथ जुड़ी हुई है। तो हम चाहेंगे उनको सुनना, और उनको सुनने के लिए अगर आप तैयार हैं तो मैं आपको आपकी तैयारी देखना चाहूँगा और 10 सेकंड के लिए आपको अनम्यूट करूँगा ताकि आप मुझे बता पाएँ कि आप तैयार हैं। और ये 10 सेकंड शुरू होते हैं अब। क्या आप तैयार हैं?
हम तैयार हैं सुनने के लिए।
यस
यस सर, बिल्कुल तैयार है सर।
तैयार है? मुझे आपकी तैयारियाँ नजर नहीं आ रही, आपकी एनर्जी नजर नहीं आ रही। क्या आप सुनना चाहते हैं?
यस।
बिल्कुल सर, बिल्कुल ready sir, ready.
Yes sir, yes sir.
तो नरेश भाई।
नारी के लिए एक एक बहुत बड़ी कहावत है कि पूरी नारी के लिए एक बहुत बड़ी कहावत है कि पूरी दुनिया के लिए तो आप एक इंसान हो, लेकिन अपने घर के लिए आप पूरी दुनिया हो।
रेडी सर रेडी.
एब्सोल्युटली नारी घर का भी काम करती है, बाहर का भी काम करती है, आज नारी जॉब भी करती है, बिजनेस भी करती है और घर भी संभालती है। ये सारे काम एक नारी, एक लेडी अकेले करती है, तो उनको उतने ही सम्मान के साथ देखा जाना चाहिए और उतना ही सम्मान देना चाहिए। तो मैं अब बुलाना चाहूंगा वही सम्मानित लेडी, सम्मानित महिला में से एक महिला जो हमारे साथ, हमारे लीडर हमारे साथ जुड़ी हैं। तो एक बार जोरदार तालियों से स्वागत करेंगे हमारी निर्मला मैम का। एक बार जोरदार तालियों से स्वागत करेंगे निर्मला छेत्री मैम का। निर्मला छेत्री मैम, आप जहां कहीं भी हो प्लीज आ, आपका इंतजार कर रहे हैं, आप आ जाइए।
Thank you, thank you so much sir. Thank
Yes ma'am, yes ma'am, हम आपको सुन पा रहे हैं, please.
thank you, thank you so much sir. और आपको तो इतनी शायरियां आती है सर, वो तो मुझे नहीं आता है, पर मैं भी आपके लिए दो शब्द जरूर कहना चाहूंगी कि आपने इतनी खूबसूरत तरीके से मुझे जूम वेबिनार में इनवाइट किया है। तो सर आपके लिए चंद दो लाइनें। आपकी नजरों में कुछ महके हुए से राज है, आपसे भी खूबसूरत आपके अंदाज है। So thank you, thank you Sarvjeet,
Thanks a lot, thanks a lot ma'am.
welcome किया, थैंक यू सो मच। और दोस्तों, मेरा नाम जो है वो निर्मला छेत्री है और मैं रहने वाली देवभूमि उत्तराखंड की हूँ। और सबसे पहले मैं इस अपॉर्चुनिटी, इस जो SHPL की एक अपॉर्चुनिटी हमारी लाइफ में आई है, उसके लिए मैं तहे दिल से thanks करती हूँ हमारे MD mister Gopal Kundu sir का, सुभाष साहू सर का, प्रशांत कुंडू सर का और स्टैन सर का, क्योंकि अगर वो ये खूबसूरत प्लेटफॉर्म नहीं बनाते तो ना मैं आज इस तरीके से इनवाइट होती यहाँ पे और ना ही आप लोग के बीच में मैं रूबरू हो पाती। तो एक बार इन सभी के लिए आप जहां पर भी हैं स्माइल दीजिए, क्लैपिंग कीजिए, चाहे वो मुझे सुनाई दे ना दे, पर आप अपनी तरफ से जो भी सर लोग के लिए कर सकते हैं वो आप जरूर कीजिए। मैं अपना सफर कहीं ना कहीं आप लोग को यहाँ पे बताना चाहूंगी कि किस तरीके से नेटवर्क मार्केटिंग में मेरी शुरुआत हुई और कैसे मैंने यहाँ पे स्ट्रगल करते हुए मैं आज मैं यहाँ तक पहुंची हूँ। और मैं, अ, बिल्कुल एक साधारण परिवार में जन्मी और वहाँ पे, अ, मेरे को लगता था कि मैं जब पढ़ाई लिखाई करूंगी, क्योंकि आपने ही पढ़ाई वही करी है, मैंने भी पढ़ाई वही करी है कि पढ़ाई लिखाई करने के बाद कहीं ना कहीं हमें एक जॉब करनी होती है और जॉब से जो ड्रीम हम लोगों ने देखे होते हैं उसको फुलफिल करना होता है।
तो इसी तरीके से मैंने भी अपनी पढ़ाई स्टार्ट करी, पढ़ाई कंप्लीट करी, ग्रेजुएशन किया। तब लगा कि मुझे कहीं ना कहीं जॉब कर लेनी चाहिए, तो मैं प्राइवेट सेक्टर की तरफ जॉब के लिए मूव किया मैंने, और मुझे प्राइवेट सेक्टर में जॉब मिल भी गई। और मैंने वहाँ पे जब काम करना स्टार्ट किया तो आप सभी को पता है कि हर किसी के बहुत सारे सपने होते हैं, कुछ छोटे कुछ बड़े, कुछ अपने को लेकर, कुछ फैमिली को लेकर, कुछ समाज को लेकर, तो उनको कंप्लीट करना चाहती थी। पर जब मेरा जो जॉब वाला पीरियड है वो एक साल बीता, कहीं ना कहीं दो साल बीता, कहीं ना कहीं तीन साल बीता, तो उसमें इतनी बचत ही नहीं हो पाती थी कि हम कहीं ना कहीं अपना कोई ड्रीम को पूरा करें या अपने सपनों को पूरा करें, चाहे वो छोटे ही क्यों ना हो। और आप सबको पता ही है कि लड़कियों के साथ होता ही है ये कि वो जब उसकी पढ़ाई हो गई, पढ़ाई लिखाई हो गई, तो सबको लगता है कि भाई उनकी शादी कर देनी चाहिए। तो होता है कि ये शादी होने के बाद जो फ्रीडम कहीं ना कहीं हमें एक मायके में मिलती है, उस तरीके की आज़ादी हमें कभी भी ससुराल में नहीं मिल सकती। अब उसका रीजन कुछ भी हो सकता है, ये जरूरी नहीं है कि वहाँ के लोग आपके ऊपर पाबंदी लगाते हैं। पाबंदियां वैसे भी लग जाती है क्योंकि एक बहुत बड़ा समाज होता है, उसको फेस हमें भी करना पड़ता है और हमारे घर वालों को भी। तो यही उथल बुन में कहीं ना कहीं जिंदगी गुजर रही थी और करते करते एक बहुत लंबा टाइम, जिसको मैं कहूंगी लगभग बारह तेरह साल का समय मेरा जॉब में निकल चुका था। और तब भी मेरे कोई भी ऐसे सपने पूरे नहीं हुए थे क्योंकि मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई थी, मेरी दो बेटियां उस समय पे हो गई थी, उनकी जिम्मेदारी निभाते निभाते ही लाइफ जा रही थी। पर कहते हैं ना कि जब हमें लगता है कि हम, हमारी लाइफ मतलब अब कुछ खत्म सी हो गई है, अब हम आगे कुछ अच्छा नहीं कर सकते, पर एक ना बहुत अच्छा एक गाना भी शायद मुझे लगता है इसीलिए बना होगा, जिसको जैसे कि उसको बोलते हैं कि जिंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीत है। तो वहां कहीं ना कहीं मेरी लाइफ ना बिल्कुल हार चुकी थी, मुझे नहीं लग रहा था कि मैं अब कुछ अच्छा कर पाऊंगी। पर तभी मुझे मौका मिला डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस को देखने का, जिसको नेटवर्किंग आप कुछ भी बोल सकते हो, उसको देखने का मौका मिला। मुझे एक परसेंट भी नॉलेज नहीं थी कि ये मार्केटिंग बिजनेस क्या होता है, डायरेक्ट सेलिंग क्या होता है, या इसमें कैसे इंसान ग्रोथ करता है। पर thanks करूंगी अपने उस अपलाइन का जिन्होंने एक विश्वास जगाया कि आप भी इस बिजनेस को करके जो ड्रीम आज से आपने पंद्रह बीस साल पहले देखे थे, आप इसको पूरा कर सकते हो। तो एक बार मैं जरूर चाहूंगी उनके लिए, आप जहां पर भी बैठे उनके लिए क्लैपिंग करें। वो मेरे जो गुरु हैं वो है मिस्टर राजेंद्र कटारिया सर। उन्होंने कहीं ना कहीं मुझे डायरेक्ट सेलिंग से रूबरू कराया। और जैसे मैं डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस में आई तो यहाँ पे जो सबसे पहले बोल, अभी जैसे सर ने बताया है कि अगर कोई भी लेडीज कुछ करना चाहती है क्योंकि तो उसको बहुत सारी चीजों को फेस करना पड़ता है। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा स्ट्रगल मैंने झेला है वो अपने परिवार में ही मैंने झेला है, क्योंकि परिवार में जो भी मेरी दो बेटी थी, मेरे हस्बैंड थे, वो बिल्कुल अगेंस्ट थे इस बिजनेस के।
उनको यही ठीक था कि भाई सुबह जाओ, शाम को घर आओ और यहीं तक मतलब दुनिया हमारी सीमित हो। तो मैंने वो जो स्ट्रगल है वो अपने घर पे ही फेस किया है। वो बिल्कुल अगेंस्ट थे, वो कहते नहीं करना है इस काम को। पर धीरे धीरे मैंने करना शुरू करा। बहुत मन उदास भी होता था कि क्या हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। पर मेरे बस मन में ना एक ही लगन थी, वो ये थी कि मैंने ना इतने साल जॉब कर लिया तो मैं नहीं कर पाई अपने सपनों को पूरा, तो कोई बात नहीं, मैं ना एक बार करके देखती हूँ, कुछ नहीं जैसे भी होगा देखा जाएगा बात का। और ये चीजें सब सर को पता है। मैं कभी रोती भी थी, कभी हंसती भी थी, क्योंकि ऐसे ऐसे मोमेंट होते थे कि बड़ा रोना भी आता था अपने ऊपर कि ये सब चीजें क्या हो रही है मेरी लाइफ में। पर वो करते करते वहां से निकलते निकलते फिर एक चीज क्लियर की गई अपलाइन के थ्रू कि यहाँ पे अगर आप सीखोगे तभी आप आगे बढ़ोगे, कमाओगे भी और आगे भी बढ़ोगे। तो फिर मैंने यहाँ से सीखना शुरू करा धीरे धीरे। जो भी मीटिंग्स, आप सबको पता है कुछ फिजिकल मीटिंग होती है, आज जैसे जूम पे हम लोग बैठे हुए हैं तो ऐसी उस समय जूम तो नहीं होता था, फिजिकल मीटिंग होती थी, उसको अटेंड करना शुरू करा, धीरे धीरे सीखा सीखा सीखा। मैं ये नहीं कहूंगी कि उस बीच मेरे पास पैसा आया, पर मेरे को ना बहुत मजा आने लगा, मतलब मजा आने लगा मीटिंग सुन के, इतने अच्छे अच्छे लोग हैं, इतनी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं। आम लाइफ में क्या होता है कि लोग ना लोगों को नीचे गिराने की या उनको बस डम करने की कोशिश करते हैं, पर वहां पे जो भी बातें होती थी लोगों को आगे बढ़ाने की बातें होती थी, आगे बढ़ने की बातें होती थी, तो मुझे ना वो माहौल आप कह सकते हो मुझे बहुत अच्छा लगने लगा। तो धीरे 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 उस माहौल में जाके, और बड़ी खुशी की बात है, मतलब मेरे लिए तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है जो मैं अपने 14-15 सालों के जॉब के पीरियड में नहीं कर पाई थी। जब मैंने डायरेक्ट सेलिंग को स्टार्ट करा, उसके लगभग 6 से 7 महीने में जो मेरा पहला इंसेंटिव आया, उससे मैंने अपने लिए एक वीवो का फोन खरीदा था, और वो मेरे लिए ना एक बहुत बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। तो मैंने जब वो पा लिया तो मुझे लगा कि नहीं, जब मैं एक अचीवमेंट कर सकती हूँ तो मैं और अचीवमेंट को भी कर सकती हूँ। तो धीरे धीरे सीखते सीखते आगे बढ़ते गए। ऐसी फिर मैंने एक्टिवा परचेज करी अपनी, और दो दो, ए, पहले एक ली फिर दूसरी चेंज करी, तो लगा कि हाँ धीरे धीरे ना इसमें जो सपने मैंने देखे हैं वो पूरे हो जाएंगे। फिर लगभग 2 से 2.5 साल मैंने जॉब को क्विट करके भी डायरेक्ट सेलिंग करी। जब मेरा डायरेक्ट सेलिंग में थोड़ा अच्छा होने लगा तो कहते हैं ना भगवान भी बहुत सारी परीक्षाएं लेता है और वो देखता है पहले कि भाई तुम कामयाब होने के काबिल हो कि नहीं हो। तो इसी बीच आप सबको पता है कि 2020 में लॉकडाउन लगा मार्च में, और उस समय मैं कह सकती हूँ कि जो मैंने पहले का स्ट्रगल किया हुआ था तो वो डायरेक्ट सेलिंग जो थी मेरी वो पीक पे थी, बड़ा अच्छा इनकम मुझे वहां से आने लग गया था। पर उसी बीच कहीं ना कहीं लॉकडाउन लगा, फिजिकल वर्कआउट बंद हो गया, तो और जो जिस प्रोफेशन में मैं पहले थी वहां पे फिजिकल वर्कआउट बहुत ज्यादा जरूरी था, वो हम कहीं ना कहीं जूम के माध्यम से नहीं कर सकते थे। तो उस टाइम लगा कि अब ये क्या होगा, पता नहीं बिजनेस खत्म हो जाएगा। मैंने जहाँ से शुरू करी थी मुझे लगा शायद मैं वहीं पर पहुँच गई हूँ। पर उसी बीच कहते हैं ना, जब चारों तरफ अंधेरा होता है तो उसी समय कहीं ना कहीं सूर्य की एक किरण निकलती है, सवेरा होने वाला होता है। और ऐसे ही सवेरा वो हमारे बीच में जो आया वो 2021 में हमारे पास आया, जो SHPL। और मेरे को बड़ी खुशी होती है कि मैं SHPL का हिस्सा हूँ, उसकी फैमिली हूँ, और ये मौका मिला मुझे SHPL का प्लान देखने का। तो इसको बड़ा डीपली हम लोगों ने समझा, थोड़ा एक्सपीरियंस मेरे पास पहले का था। फिर लॉकडाउन के टाइम पे हमने इसको करना शुरू करा और प्लस पॉइंट हमारे लिए ये निकला यहाँ पर कि उस समय पे लोग अपने हेल्थ को लेके ना काफी अवेयर थे। उनको ये था कि हमें अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करना है ताकि हम कहीं ना कहीं जो अभी कोरोना महामारी चल रही है, क्योंकि 2021 तक भी वो खूब पीक पे था, दूसरी वेव आई हुई थी, तो लोगों को ये था कि हम कुछ ऐसा हेल्दी लें जिससे कि हम लोग अप, अपनी लाइफ को अच्छा कर सके और कोरोना से बचे रहें। तो उस बीच आपको पता है कहीं ना कहीं हमारे SHPL में गिलोय जूस बहुत अच्छा था, आंवला जूस था। इसी तरीके से उन्होंने जो कोरोना प्रोटेक्टिव किट कहीं ना कहीं SHPL ने निकाला था, हमने उसके ऊपर काम करना शुरू करा। और धीरे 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 लोगों पे विश्वास बनाया, खुद यूज करा, हम लोगों को देने लगे। तो वहां से हमारे पास ना बहुत एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स आने लगा। तो कहते हैं कि वही भगवान कहीं ना कहीं देखते हैं हमारे धैर्य को, हमारे समर्पण को, हमारी लगन को, हमारी ईमानदारी को। तो धीरे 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 हमारा बिजनेस आगे बढ़ने लगा और करते करते हम लोग आगे बढ़े। फिर यहाँ पे आप लोग को सबको पता है कि यहाँ पे एक रैंक होता है, हर किसी का सपना होता है कि हम उस रैंक को हासिल करें। तो यहाँ पे हमने रैंक फिर बढ़ाने शुरू करे अपने। सबसे पहले डायमंड एक बहुत बड़ा लगता था हमें कि हम डायमंड कैसे बनेंगे, diamond executive, royal, crown. Crown बन के तो हमें ऐसा लगा कि हमने बहुत कुछ पा लिया है। तो बड़ा अच्छा लगता था क्योंकि एक स्पेशल गेस्ट के रूप में हम लोग हो जाते थे। तो वहां से करते करते फिर कहीं ना कहीं हमारा डबल क्राउन एम्बेसडर हुआ और अभी कहीं ना कहीं जो मेरा प्रेजेंट टाइम में रैंक है, जो मैंने मार्च में किया है, वो ट्रिपल क्राउन एम्बेसडर है। और इस सब का जो श्रेय जाता है, सबका श्रेय कि चाहे हमने लेवल बनाया हो, चाहे हम इसमें हमने इसमें ग्रोथ की हो, वो सारा का सारा जाता है हमारे सारे गुरुजनों को और जो will to win education system है हमारा उसको। तो ऐसे करते करते ये आगे बढ़ते गए। और जो जैसे मैंने पहले भी बोला कि मेरे बहुत सारे सपने थे, सपना यही था कहीं ना कहीं गाड़ी लेने का, अच्छा घर बनाने का, अपने बच्चों के ड्रीम को पूरा करने का, बच्चों को कहीं ना कहीं एक जो कॉम्प्रोमाइज वाली लाइफ है उससे बाहर निकालने का, वो सारी चीजें यहाँ पे धीरे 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 होती चली गई। और ये तय है, देखो मैं आप लोगों से कहना चाहूंगी, पता नहीं आप लोगों को मेरी बात अच्छी लगेगी या बुरी लगेगी, मैं ये नहीं जानती हूँ, पर ये मेरे दिल की बात है और मैं जरूर चाहती हूँ कि मैं आप लोग के सामने शेयर करूँ।
बोलते हैं ना कि लोग बोलते हैं कि जो भी पैसा है ना वो मतलब पूरा नहीं है, मतलब पूरी खुशी पैसों से नहीं मिल सकती है। पर रियली जिस लाइफ को मैंने जिया है है ना, जितना भी स्ट्रगल चाहे मैंने मायके में किया हो, चाहे मैंने ससुराल में आके किया हो, मैं आपको एक चीज जरूर कहना चाहूँगी कि पैसा ही लाइफ में सब कुछ होता है। नाइन्टी परसेंट प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाती है अगर आपके पास पैसा है। और ये मैं जरूर कहना चाहूँगी कि स्ट्रगल आएगा, हो सकता है समाज आपको बहुत कुछ बोले और हो सकता है उससे ज्यादा भी आपको अपने घर वालों को फेस करना पड़े, पर मैं एक चीज आपसे जरूर कहना चाहूँगी, आप पूरी लगन के साथ लगे रहो। जब आपकी अचीवमेंट होगी, जब आप बहुत अच्छा पैसा कमाओगे, आप अपने परिवार को वो खुशियाँ दे पाओगे जिसके लिए वो लोग तरसे हैं। तो सही बात है, एक न एक दिन वो जो परिवार है ना आपका, चाहे उन्होंने पहले आपको बुलाओ कि आप किसी काम के नहीं हो, पर बाद में वही आपकी तारीफ करेंगे कि आज अगर हमारी लाइफ इस तरीके से चेंज हुई है तो वो उनके थ्रू हुई है। अब यहाँ पे ना दोनों चीजें आती है, मानो मैं वाइफ हूँ तो मैंने कहीं ना कहीं हस्बैंड की उन चीजों को सहा है, और यहाँ पे कई ऐसे जेंट्स हैं, कई हमारे ऐसे सीनियर सर लोग हैं, और हो सकता है कि ये बात उनको वाइफ की तरफ से सुनने के लिए मिले। तो ये दोनों के लिए ही अप्लाई होती है, चाहे वो जेंट्स है चाहे वो लेडीज है, कि अगर हम लगातार काम करते जाएँगे और बहुत सारा पैसा कमाएँगे और पैसा कमा के उनके सपनों को और अपने सपनों को पूरा करेंगे तो एक दिन वो भी हमारा साथ देंगे। तो ऐसे ही साथ कहीं ना कहीं आज मुझे अपने परिवार से मिलता है। मेरी बड़ी बेटी पूरी जो हमने फ्रेंचाइजी यहाँ पर ली हुई है, मेरे देवर संदीप थापा ने, उसको पूरा का पूरा संभालती है, फील्ड वर्क संभालती है। अभी बीच में जैसे मेरा ऑपरेशन हुआ तो मेरे को ये है कि मैं एक दो महीने बिल्कुल गाड़ी नहीं चला सकती हूँ, ना गाड़ी में बैठ सकती हूँ, तो सारा फील्ड वर्क अभी वही संभाल रही। तो वही चीजें परिवार को अगर अपने साथ हमें लाना है तो हमें अपनी बड़ी बड़ी अचीवमेंट करनी पड़ेगी और उन अचीवमेंट के माध्यम से ही वो हमारे साथ आएँगे। तो आप लोग निरंतर करते रहिए लगातार, भगवान देखता है हमारी जो भी हम जिस तरीके से काम कर रहे हैं तो वो भगवान हमें उसका फल देता ही देता है, वो हमें बोल देता है तथास्तु, आपको ये सारी चीजें मिलेंगी मिलेंगी। तो ऐसे करते करते जर्नी चलती चली गई, बहुत सारी एक लवली टीम कहीं ना कहीं हम लोगों ने बनाई, और चाहे हमारा सुख हो चाहे हमारा दुख हो चाहे कोई भी मूवमेंट हो, वो लवली टीम हमारे साथ रहती है। तो जैसे अभी हम लोग बात कर ही रहे थे, ये सारी अचीवमेंट जो हुई है वो will to win education system के माध्यम से, हमारी अपलाइन के माध्यम से, और जो हमारी लवली, हम उसको टीम भी नहीं बोल सकते, वो हमारे बिजनेस पार्टनर हैं, है ना, और बोलते हैं ना हमारे परिवार का एक हिस्सा है, उन्हीं के माध्यम से कहीं ना कहीं हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो उन्हीं को साथ लेते हुए हम लोग आगे बढ़े। और अभी कंपनी ने एक बहुत अच्छे अच्छे ऑफर हम लोग को दिए हुए हैं, जिसके माध्यम से हम भी ज्यादा लंबा सोचने की जरूरत नहीं है, इसी साल में हम वो करके दिखा सकते हैं अपने परिवार को भी और समाज को भी कि जहाँ पर हम लोग पहुँचना चाहते थे। तो अभी आप सभी को जैसे पता है, थोड़ा सा मैं अब बात करूँगी कहीं ना कहीं कंपनी के बारे में। जो अभी कंपनी ने एक एजुकेशन किट निकाली है, वो इतनी प्यारी एजुकेशन किट है। हकीकत बात है, कहीं ना कहीं जो हमें सीख कर और यहाँ तक बढ़ने के लिए ढाई से जो तीन साल का समय लगा है, अगर आप इस किट को, जैसे यहाँ पे लिखा भी है ना, हिस्सा नहीं हिस्सेदार बनो, है ना, तो इस ये पूरी किट के माध्यम से जो टाइम हमें लगा है यहाँ तक आगे बढ़ने का, आप लोग को रियली बात है इतना टाइम नहीं लगने वाला है आप लोग को आगे बढ़ने का, क्योंकि इसमें सभी चीज का सोल्यूशन जो भी आपको चाहिए, चाहे हमें घर वालों के लिए चाहिए चाहे हमको बाहर वालों के लिए चाहिए, इस पूरी की पूरी किट में आपको वो सारी की सारी चीजें मिलेंगी। और इस किट के माध्यम से आप अपनी अचीवमेंट को छह से सात महीने में ही कंप्लीट कर सकते हो। पर मैंने बोला ये सारी चीजें तभी होंगी हमारे साथ जब हम कहीं ना कहीं एक लगन, ईमानदारी, धैर्य और सब्र पर के साथ लगेंगे, क्योंकि जब तक ये चारों चीजें पूरी नहीं होंगी तो हम कभी भी जिंदगी में आगे नहीं बढ़ सकते। और जैसे आपने कोई ना कोई मीटिंग जरूर अटेंड करी होगी, जूम पे आप अटेंड करते होंगे, बार-बार जितने भी हमारे बड़े से बड़े लीडर यहाँ पर आते हैं वो एक ही बात कहते हैं, वो यही बोलते हैं कि आप जो है यहाँ पर सीखने पे ध्यान लगाओ, क्योंकि आप सीखोगे तो आप आगे बढ़ोगे। अगर हम सीखेंगे नहीं तो हम कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि हमें कभी भी किसी स्कूल कॉलेज ने वो एजुकेशन दी नहीं है कि हम जिंदगी में मालिक कैसे बन सकते हैं। हमने जितनी भी एजुकेशन ली है वहां पे यही है कि हम नौकर कैसे बन सकते हैं। अगर अच्छी नौकर बनना है तो थोड़ी हाई क्वालिटी की डिग्रियां लीजिए, है ना, और अगर नॉर्मल बनना है तो नॉर्मल तरीके की डिग्री लीजिए। इससे मैंने सिंपल बीए किया था। तो इसी तरीके से अगर हमें लाइफ में आगे बढ़ना है तो हमें उस ज्ञान को लेना ही पड़ेगा, है ना, लेना ही पड़ेगा उस ज्ञान को कि जिससे हम लोग मालिक बन सकते हैं। और यहाँ पे आपको पता है SHPL हमें यही सिखाता है, हमें खुद मालिक बनना है और हमारे साथ जो लोग आ रहे हैं उनको भी किस तरीके से मालिक बनाना है वो हमने सीखना है और आगे सिखाते हुए आगे बढ़ना है। क्योंकि बोलते हैं ना, हमने भी ऊपर से सीखना है और हम सीखेंगे तभी हम नीचे वालों को सिखा सकते हैं, जाहिर सी बात है। तो ये एक दूसरे से जुड़ा हुआ सिस्टम है। और जैसे अभी हम लोगों ने पहले बात की थी ना कि यहाँ पे हर कोई एक दूसरे को आगे बढ़ाने के लिए बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है, हर हर कोई चाहता है कि वो आगे बढ़े, वो आगे बढ़े, वो आगे बढ़े, वो आगे बढ़े, जबकि आम लाइफ में इस तरीके की चीजें नहीं होती। तो मैं ये जरूर कहना चाहूंगी कि जो डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस है वो एक शानदार बिजनेस है और अपने लिए और अपने लोगों के लिए आगे बढ़ाने के लिए।
हमें इतना सक्षम बनना है कि हम लोगों की मदद भी कर पाएँ और अपने समाज को भी आगे बढ़ाने में कहीं ना कहीं हम वहाँ पर सहयोग दे पाएँ। तो अभी जैसे हम बात कर रहे थे ऑफर की, तो मैं जरूर चाहूँगी कि अभी जो SHPL ने इतने अच्छे अच्छे ऑफर्स दिए हुए हैं, आप उन सभी को कहीं ना कहीं फुलफिल कीजिए। आप सबको पता है कि हर किसी का सपना होता है फॉरेन जाने का, तो आप यहाँ पे जो फॉरेन ट्रिप स्टार्ट होता है कंपनी का, वो डबल क्राउन एम्बेसडर से स्टार्ट हो, होता है। और बड़ी खुशी की बात है, कभी सपना देखा करते थे, जैसे हम आप सबको पता है कि भाई एरोप्लेन को देख के, हेलीकॉप्टर को देख के हम लोग नीचे से ही बाय बाय करते थे, पर ये इंडस्ट्री इतनी खूबसूरत है, इतनी खूबसूरत है कि ये हमें मौका देती है कि हम खुद उसमें जाएँ और नीचे लोग हमें कहीं ना कहीं बाय बाय करें। तो यही मौका कहीं ना कहीं SHPL ने मुझे भी दिया पिछले साल नवंबर में, और बड़ा अच्छा लगता है। लगभग 108 लोग वहाँ पर गए हुए थे अपने थाईलैंड ट्रिप पे, तो वहाँ पे मुझे जाने का मौका मिला। और हो सकता है कि मैंने जैसे आप सबको बताया कि मेरा एक जॉब का एक्सपीरियंस है, तो मैं कभी भी वहाँ नहीं जा पाती, ये तय तय था। पर thanks SHPL का कि उसने मुझे मौका दिया कि मैं वहाँ जाऊँ, और वहाँ पे इतना फन, इतना एंजॉय होता है। और इस बार जो भी जाएँगे वो एंजॉय कहीं ना कहीं वो खुद लेके आएँगे। तो मैं चाहूँगी कि जो अभी कंपनी ने ऑफर दिया है क्राउन एम्बेसडर का, कि अगर वो दो महीने क्राउन एम्बेसडर लेवल को मेंटेन करते हैं तो वो भी थाईलैंड जा सकते हैं। तो कंपनी हर वो चीज करती है जिससे कि टीम की ग्रोथ हो, आपकी ग्रोथ हो, आपके वो सपने पूरे हों, उसके लिए वो हमेशा तत्पर है। तो वो ऐसे ऑफर्स निकालती रहती है जिससे कि उनको ना लगे कि बहुत बड़ा है, छोटे से में भी वो हमें ये सारी इंजॉयमेंट कराती है। और जैसे मैंने बात की है कि मैं जॉब करती थी, तो जाहिर सी बात है मैं अपने घर से, जबकि यहाँ से ज्यादा दूर नहीं है, ये एक्सपीरियंस मैं जरूर बताऊँगी, लगभग तीस या पैंतीस या फिफ्टी के आसपास समझ लीजिए आप, होगा हरिद्वार। पर मैं अपने घर से कभी हरिद्वार तक नहीं गई थी। पर thanks करती हूँ इस इंडस्ट्री का, इस डायरेक्ट सेलिंग का, जिसने कहीं ना कहीं मुझे मौका दिया कि मैं अपने ही देश में बहुत सारी जगहों पे घूमूं। तो बड़ा अच्छा लगता है। हमने नैनीताल टूर और दिल्ली कई बार जा चुके हैं, और इतने बड़े बड़े फाइव स्टार होटल में हम आम लाइफ में कभी भी नहीं जा पाते, तो वहाँ पे जाने का मौका भी हमको मिला, वो सारी चीजें देखने का मौका मिला जो अगर <laughs> डायरेक्ट इंडस्ट्री, डायरेक्ट सेलिंग की इंडस्ट्री में नहीं आते तो कभी देख भी नहीं पाते। तो ये सारी इंजॉयमेंट, ये मैं आपको क्यों बता रही हूँ, क्योंकि यही हमें ना आगे बढ़ने का, आगे बढ़ने के लिए ना एक अंदर से मोटिवेट करता है ये सारी चीजें कि हम भी करें, हम हम भी जाएँ और हम भी उन अचीवमेंट को लें। तो ये अचीवमेंट को लेना ना कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, बस आपने ना सीखने पे ध्यान लगाइए। जिस दिन आप सीख गए ना, आपके लिए ये सारी चीजें, आज मैं इस तरीके से बोल रही हूँ ना आपसे यहाँ पे, आने वाले टाइम में यही सारी चीजें मेरे से भी अच्छा आप लोग बोलेंगे। ये क्योंकि मैं बस मैं कैसी थी मैं आपको बता नहीं सकती। अगर मैं कर सकती हूँ ना, मेरे को लगता है कि दुनिया में कोई भी इस काम को कर सकता है। मेरे को बहुत सारी प्रॉब्लम थी इस इंडस्ट्री में आने से पहले। ये इंडस्ट्री ना फ्री में आपको पता है एक बहुत अच्छी लाइफ देता है, मतलब जिसमें आप स्वस्थ रहते हो, खुश रहते हो, हँसते रहते हो, भले आपके अंदर कुछ भी चल रहा हो, पर आप बाहर आपके चेहरे पे स्माइल ही रहेगी। आप कभी भी ना टूटने वाली बात नहीं करोगे, चाहे कितनी ही प्रॉब्लम आपके पास आए, अंदर से ही आप मोटिवेट रहोगे कि मुझे कुछ अच्छा करना है, आगे बढ़ना है। भले आँखों से आँसू गिर रहे हो, पर अंदर एक ना, क्या बोलूं मैं आपको, एक आप, आपको मतलब एक ना मोटिवेशन मिलता रहेगा कि नहीं, ये टाइम तो थोड़े टाइम के लिए है, मतलब इसके बाद मेरी लाइफ में बहुत अच्छा होने वाला है। ऐसी इंडस्ट्री आपको कहीं नहीं मिल सकती है, और ये सिर्फ वही लोग जान सकते हैं जिन्होंने डायरेक्ट सेलिंग की है। मैं, मैं भी ये बातें इसीलिए बोल रही हूँ, अगर मैं खाली जॉब में होती तो मैं ये बातें नहीं बोल पाती। मैंने डायरेक्ट सेलिंग को किया है और बहुत करीब से किया है, इसलिए मैं आपको ये सारी चीजें बोल सकती हूँ। तो मैं यही कहूँगी कि आपने यहाँ, आप यहाँ पे सीखो, सिखाओ और आगे बढ़ो, और जो भी अभी कंपनी ने ऑफर दिया है उसको आप जरूर कंप्लीट करो, और जितने भी लोग जा रहे हैं उनके साथ आप लोग भी चलो। जो भी दिक्कत है इस काम को करने के लिए आपकी अपलाइन से प्यारी प्यारी वो हमेशा सपोर्ट करती है, आप उनका सपोर्ट लीजिए, आप उनसे पूछिए कि ये चीजें कैसे हो सकती है, क्योंकि जब तक हम पूछेंगे नहीं तो वो बताएँगे भी नहीं। वो बोलते हैं ना, जैसे एक छोटा बच्चा है, वो रोएगा माँ दूध तभी देगी उसको। <laughs> तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो हमारी अपलाइन है वो भी बिल्कुल हमें उसी तरीके से टीच करती है। और कहा भी जाता है नेटवर्किंग इंडस्ट्री में कि अगर मम्मी पापा के बाद, क्योंकि दुनिया में दो ही ऐसे लोग होते हैं जो हमारा अच्छा चाहते हैं, वो हमारे मम्मी पापा होते हैं, उसके बाद कहीं ना कहीं तीसरा जो हमारा अपलाइन होता है वो वैसे ही मम्मी पापा की तरह हमें गाइड करता है कि हमें लाइफ में आगे कैसे बढ़ना है। और यहाँ पे बहुत सारी नेटवर्क को बढ़ाने के लिए या डायरेक्ट सेलिंग में बहुत जल्दी तरक्की करने के लिए बहुत सारी बुक होती है। तो मैं जरूर चाहूँगी कि एक बुक है रिच डैड और पुअर डैड करके, तो वो बुक आप लोग सभी लोग जरूर पढ़े, क्योंकि मैं भी जब इस इंडस्ट्री में आई थी तो मेरे को सर ने वो बुक दी थी। पर रियल बात बताऊँ, जब मैंने शुरुआत करी थी, कह सकते कि मैंने बाहर जाके मतलब थपेड़े नहीं खाए थे, क्योंकि आपको पता है कि जो हमारा फील्ड है वही हमारा एक बेस्ट टीचर होता है जो हमें बहुत अच्छे से सिखाता है। तो तब तक मैं फील्ड में नहीं गई थी तो मुझे वो बुक भी समझ में नहीं आई थी। हाँ, पर जब धीरे धीरे निकल के हम लोग फील्ड में जाने लगे, वहाँ पे हमने लोगों की बातें सुनी और वहाँ से कुछ जो हमारे पास रिस्पॉन्स आए, है ना, तो जैसे अभी सर बोल नहीं रहे थे कि कई लोग ने, लोगों को सर ने पूछा कि भाई वुमेन एम्पायर को बुलाया जाए या जो भी इस तरीके से, तो कुछ लोगों ने नो लिखा था। तो उस समय ना मेरे को हँसी आ रही थी, क्यों? क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग जो करते हैं या नेटवर्किंग करते हैं उनके लिए नो का मतलब होता है न्यू अपॉर्चुनिटी। <laughs> तो वही चीजें हैं कि यहाँ पे इसी तरीके से हम लोगों ने आगे बढ़ना है। तो मैं जरूर चाहूँगी कि आप लोग उस बुक को जरूर पढ़ें। वो इतनी अच्छी बुक है कि आपको, जैसे अभी मैंने बात की है ना कि स्कूल कॉलेजों में हमें जो ज्ञान मिलता है वो वो मैंने उसी बुक से सीखा है, बहुत कुछ सीखा है उससे मैंने। उसमें ही ये बात लिखी गई है कि जो भी हम पढ़ाई लिखाई करते हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ हमें पढ़ाई लिखाई करने के बाद कहीं ना कहीं नौकरी करने के लिए ही बताया जाता है। कहीं पर भी कोई हमें ये नहीं कहता कि आप पढ़ाई लिखाई करने के बाद अपना कोई बिजनेस करना। तो वहाँ पे कहीं ना कहीं उस बुक के अंदर बताया गया है कि कैसे हम मालिक बनने की पढ़ाई को कर सकते हैं और कैसे हम जिंदगी में आगे बढ़ सकते हैं, किस तरीके से हम लोग पैसा को अट्रैक्ट कर सकते हैं और कैसे, किस तरीके से हम पैसा बचा सकते हैं, बना सकते हैं, वो सारी कहीं ना कहीं उसके अंदर लिखी हुई है। तो वो सभी जितने भी इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं उनको एक बार वो बुक जरूर पढ़नी चाहिए। और उसी उसी के माध्यम से ही फिर हो सकता है ना कि आज हम स्ट्रगल कर रहे हैं, है ना, जैसे अब हम लोगों ने शुरुआत करी है, जितनी भी अभी SHPL की फैमिली है, हम लोगों ने शुरुआत करी है, तो जो हमारी आने वाली जनरेशन है उनको करा कराया यहाँ पे बिजनेस मिले, उनको उतना एफर्ट नहीं लगाना पड़ेगा जितना हमने लगाया। हम उन्हें बना बनाया एक एम्पायर खड़ा करके दे रहे हैं। तो ये कितने गर्व की बात है। आने वाले टाइम में जो हमारे बच्चे हैं वो हमें यही तो बोलेंगे कि हमारे पेरेंट्स हमारे लिए इतनी अच्छी इंडस्ट्री को और इतने अच्छे एम्पायर को छोड़ के गए हैं जिसमें कहीं ना कहीं आज हम लोग रन करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो ये हमारे लिए भी एक गर्व की बात होगी जब हम इस दुनिया से जाएँगे। तो यहाँ पे हम अपने लिए तो करेंगे करेंगे, आने वाली अपनी जनरेशन के लिए भी बहुत कुछ करके जाएँगे। तो हमें अपने आप के ऊपर प्राउड फील करना चाहिए कि हम लोग समाज के लिए काम कर रहे हैं, अपने लिए काम कर रहे हैं और अपने परिवार के लिए काम कर रहे हैं। तो मैं जरूर चाहूँगी कि आप लोग इस जो ऑफर है इन सारी चीजों का बेनिफिट लीजिए और ऐसे ही सीखते सिखाते हुए आगे बढ़िए। हम लोग ऐसे ही एक एक करके रूबरू होंगे। आज मैं हुई हूँ, आने वाले टाइम में और कोई होगा वो अपनी सेल्फ स्टोरी बताएगा। ऐसे करके हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। और इसी के साथ साथ अगर आपको कई लोग होंगे भाई जो बिल्कुल डबल क्राउन एम्बेसडर के बिल्कुल करीब होंगे, तो हम जरूर चाहेंगे कि वो सितंबर महीने में अपना डबल क्राउन एम्बेसडर करें और वो लोग भी जब नवंबर में 23 नवंबर को यहाँ से फ्लाइट उड़ेगी उस फ्लाइट में वो भी उड़े। तो यहाँ पे सारे मौके देगी कंपनी, छोटे से लेके बड़े लेवल तक का। और अभी तो हमने कहीं ना कहीं शुरुआत करी है, ये मैं नहीं कहूँगी कि हमने बहुत बड़ा एक पड़ाव जो है उसको हासिल कर लिया है। अभी तो हम लोगों ने उस पड़ाव को पार करना है। अभी तो हमने छोटा सा ही एक जो बोलते हैं ना सफर की शुरुआत करी है, यहाँ से हमने आगे जाना है। और आज कहीं ना कहीं इस जूम वेबिनार के माध्यम से मैं जरूर कहना चाहूँगी, बहुत एक सपना है मेरा कि मैं ना फोर व्हीलर चलाऊं और उसमें मेरी मम्मी मेरे साथ बैठी हो। तो मैं ये आप लोगों से जरूर कहना चाहूँगी कि जो 2024 आएगा उसमें मैं अपने इस ड्रीम को भी कंप्लीट कर लूंगी। और इसी के साथ साथ जो एक सपना है मेरा कि मैं अपनी मम्मी को धामों की यात्रा कराऊं, क्योंकि मेरी मम्मी ज़्यादा चल नहीं पाती है तो वो जो धाम की यात्रा होगी वो मम्मी मेरे साथ मेरे कार पे ही करेगी। ये सपना मैं ज़रूर पूरा करूँगी और एक सपना जो है मेरा अपने घर को रिन्यूअल करने का, वो भी मैं 2024 तक कंप्लीट कर लूँगी। उस तरीके से आगे क्या क्या प्लानिंग है, कैसे करना है, कुछ सर लोग मुझे दे चुके हैं, कुछ आगे वो मुझे देंगे कि किस तरीके से वो कंप्लीट हो सकती है, क्योंकि वो भी स्टेप बाय स्टेप देते ये नहीं कि आज मैं भले मेरी इनकम दस हज़ार रुपये उन्होंने मुझे बता दिया दस लाख का। इस तरीके से कोई यहाँ पे नहीं करता है। वो यही बताते हैं कि आज भाई आपकी इनकम दस हज़ार है तो उसको पहले हमने पचास हज़ार तक कैसे पहुंचाना है, पचास से एक तक कैसे पहुंचाना है, कैसे फिर उसमें क्या चीज़ें पूरी हो सकती है। वहाँ तक कि वो हमें मिलती है, जो भी हम मांगते हैं सर लोगों से उसकी प्लानिंग। तो मैंने आपको बता ही दिया कि भाई हम यहाँ पे चिल्लाएँगे, रोएँगे, बोलेंगे भाई हमें चाहिए, हमें करना है, आप इसकी हमें प्लानिंग दो, तो वो प्लानिंग हमें ज़रूर मिलेगी। और आप लोग भी इस प्लानिंग को लीजिए अपने अपने अपलाइन के थ्रू और आगे बढ़िए, क्योंकि अब वो टाइम नहीं है। पहले एक ना हम लोग सब, हम सबने सुनी है वो स्टोरी कि एक खरगोश होता है और एक कछुआ होता है। तो <laughs> खरगोश बहुत तेज़ी से दौड़ के जाता है और उसको नींद आ जाती है, वो सो जाता है। कछुआ निरंतर चलता रहता है तो वो दौड़ को जीत जाता है। देखो वो अपने टाइम के लिए ठीक था, है ना। उस टाइम पे टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप नहीं थी, उस टाइम पे आज सबके पास स्मार्टफ़ोन है, ये सारी चीज़ें नहीं थी। और जिस एजुकेशन को आज हम बुकों के माध्यम से ले रहे हो सकता है उस समय में कोई गाइड करने वाला नहीं था, है ना। मैं दूर क्यों जाऊँ, मुझे कोई गाइड करने वाला नहीं था। अगर मेरे को जब मैं स्कूल कॉलेज के टाइम पे थी, अगर मुझे कोई इस तरीके से गाइड करने वाला होता कि ऐसी भी कोई इंडस्ट्री होती है, ऐसे हम आगे बढ़ सकते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है हमें आज तक तो स्ट्रगल नहीं करना पड़ता ना इस लाइफ तक। कई लोग मुझे पहले कहते थे, जब हम आए, जैसे बिटिया जाती थी फ़ील्ड पे, उस समय भी जाती थी, थोड़ा बहुत तो जाती थी, तो लोग कहते थे कहाँ आप बच्चे को ना अभी से उसके इतने छोटे कंधों पे इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को रख रहे हो, है ना। तो उनको मैं एक ही बात कहती थी कि इनको मैं आज से रिस्पॉन्सिबिलिटी इसलिए रख रही हूँ क्योंकि उस समय पे मेरे ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी को रखने वाला कोई नहीं था, कह सकते हैं कोई बताने वाला नहीं था। तो आज तक मुझे इस उम्र तक काम करना पड़ रहा है, है ना। और जबकि आपको पता है आज छोटे छोटे बच्चे आ रहे हैं, है ना। हमारे उत्तराखंड में ही नवीन नेगी, संध्या जी स्टूडेंट है, और आज आप देख सकते हो उनका लेवल क्या क्या है। और इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ और लोगों की, अभी मैं ज़रूर बताऊँगी क्योंकि अभी मैंने स्टूडेंट की बात की तो मैं स्टूडेंट की बात को खत्म करूँगी। तो ज़ाहिर सी बात है उनको हमारे टाइम तक स्ट्रगल करने की ज़रूरत नहीं है। वो अपने जो ड्रीम्स है, क्योंकि आपको पता है नवीन नेगी अभी चौबीस साल का लड़का है, उसने अपनी ही इनकम से कार ली है, उन घर वालों का नहीं लिया है, उन, उसने अपनी इनकम से कार एंजॉय कर रहा है आज, डबल क्राउन एम्बेसडर है।
थाईलैंड टूर विन किया हुआ है, अभी वो थाईलैंड जाएँगे। तो इसी तरीके से संध्या जी है, है ना, छोटी सी उम्र में अच्छी एजुकेशन ली हुई है उन्होंने, छोटी सी उम्र में वो क्राउन एम्बेसडर है, अभी डबल क्राउन एम्बेसडर के लिए फाइट कर रही हैं। तो ये क्या है कि अब वो उनको थोड़ी ना हमारी उम्र तक स्ट्रगल करने की जरूरत है, वो अपने सपनों को फुलफिल कर लेंगे 25 से 26 साल के अंदर, और हम लोग अभी तक लगे हुए हैं, 50 की एज होने वाली है हमारी, तो हमारी तरह करना नहीं पड़ेगा। तो डालो, जब तक उनके कंधों पे हम बोझ नहीं डालेंगे तो उनकी लाइफ वही होने वाली है जो हमारी होने वाली है। ये बात बहुत कड़वी है, बहुत बुरी लगती है। क्यों? क्योंकि लगता है कि हम सब कुछ कर रहे हैं, क्यों हमारा बच्चा धूप में जाए, क्यों किसी की तू तड़ाक सुने, क्यों लोगों का उसको फेस करे। और तो अभी थोड़े दिन पहले ही will to win education system में एक सर ने बहुत अच्छा पोस्ट डाला था, क्या आपको सामान बेचने में या उसका प्रचार करने में आपको शर्म आती है? और उसमें बड़े-बड़े लोगों के पोस्टर लगे हुए हैं जो प्रचार कर रहे हैं सामान का, तो हमें क्यों शर्म आएगी? हम अपने परिवार को आगे बढ़ाने के लिए, अपने सपनों को पूरा करने के लिए हम अगर किसी चीज का प्रचार कर रहे हैं तो आपको गर्व महसूस करना चाहिए उसके लिए। अगर आपके बच्चे कर रहे हैं तो आपको गर्व महसूस करना चाहिए कि वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी इस उम्र में समझ रहे हैं। अगर वो इस उम्र में अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझेंगे तो आने वाले टाइम में उनकी लाइफ तो अच्छी होगी होगी, उनके साथ जो भी जुड़ेगा उनकी लाइफ भी अच्छी होगी। तो इस चीजों को आप लोग समझिए। इसी तरीके से अगर मैं बात करूं, कई बार कह देते हैं कि भाई ये जो बिजनेस है ये पढ़े लिखे लोगों का बिजनेस है, पढ़े लिखे लोग ही इसमें ज्यादा कामयाब हो सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर मैं अपनी टीम की बात करूं तो मेरे साथ इतनी अनगिनत लेडीज हैं जो बिल्कुल पढ़ी लिखी नहीं है, अगर पढ़ी लिखी भी है तो कोई फोर्थ है, कोई फिफ्थ है, कोई टेंथ है। पर आज अगर मैं उनकी क्वालिटी की बात करूं तो बड़े-बड़े जो डिग्री डिप्लोमा होल्डर हैं उनको भी वो लोग फेल करते हैं। गंगा चौधरी मैम अभी जितने भी इस वेबिनार में कनेक्ट हैं वो बहुत सारे लोग होंगे जो उन मैम को जानते हैं। अगर मैं उनकी क्वालिफिकेशन की बात करूं तो वो सिर्फ और सिर्फ फिफ्थ क्लास पढ़ी हुई है, वो भी हमारे इंडिया में नहीं, नेपाल में। नेपाल की एजुकेशन बिल्कुल डिफरेंट है और इंडिया की पढ़ाई बिल्कुल डिफरेंट है। और जब वो हमें मिली थी वो किस रूप में थी और आज उन्होंने जो अपनी क्वालिटी को यहाँ पे इस इंडस्ट्री में आके चेंज किया है, है ना, वो बिल्कुल एक जमीन आसमान का फर्क है। आज वो प्राउड फील करती हैं इस इंडस्ट्री में आके, है ना, लो, लोगों से मिलके, और इस जो क्राउन एम्बेसडर लेबल उन्होंने मेंटेन किया उसको लेकर जो उनको स्पेशल तरीके से गेस्ट के रूप में उन्हें बुलाया जाता है। दिल्ली में कभी भी कोई प्रोग्राम हो, कहीं, कहीं पर भी हो क्राउन एम्बेसडर अबाउ, वहां पर वो जाती हैं तो उनको एक बहुत गर्व महसूस होता है कि आज मैंने अपनी मेहनत से इस मुकाम को हासिल किया है। तो कितनी खुशी होती है जब हमारे माध्यम से उन लोगों के भी सपने जगते हैं और वो कंप्लीट होते हैं, चाहे वो स्टूडेंट हो, चाहे वो हाउसवाइफ हो, चाहे वो जॉब क्लास पर्सन कोई भी हो, क्योंकि जॉब क्लास पर्सन भी चाहता है, जैसे मैं भी चाहती थी कि मैं घूमूं फिरूं, पर जॉब में वो मौका हमें कभी भी नहीं मिल पाता है। वहाँ पे एक लिमिटेड टाइम होता है हमारे पास, है ना? उस लिमिटेड टाइम में हम कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ जो हमारा बॉस है बस उसके सपनों को पूरा करने के लिए हम लगा सकते हैं। वहाँ पे हमारे सपने कभी पूरे नहीं हो सकते। मैं नहीं कहूँगी कि जॉब बुरी है। आज ही एक पोस्ट कहीं ना कहीं डला है will to win education system में, वहाँ पे बताया गया है कि वो लेडी पहले तीस साल की जॉब, तीस हजार की जॉब करती थी और उसने उसको क्विट करके डायरेक्ट सेलिंग को स्टार्ट करा, तो आज उसने सोलह लाख की कार ली है। ये ये ना सच्चाई है इंडस्ट्री की। अब देखो इसमें क्या है, लोगों को ना बोलते हैं कि नहीं इसमें बेवकूफ बनाते हैं, कार नहीं आती है, ये नहीं होता है, वो नहीं होता है, पर मैं हकीकत बात कहूँगी ये उन्हीं के साथ होता है जैसे मैंने पहले बात की है, जो लगन से काम करेगा, समर्पण यानी कि अपनी अपलाइन को अपने आप को समर्पित कर देगा, भाई मुझे ये चाहिए, आप बताओ मुझे कैसे मिलेगा, और उसी के साथ साथ ईमानदारी के साथ लगा रहेगा और धैर्य रखेगा, क्योंकि रातों रात कुछ नहीं होने वाला है। रातों रात ना आप सीख पाएँगे, ना रातों रात आप किसी को सिखा पाएँगे, ना रातों रात आप अपनी टीम बना पाएँगे, ना रातों रात उस टीम को आगे बिल्ड कर पाएँगे। उसके लिए समय लगेगा आपको, और ये समय कितना लगाना है ये आपके हाथों में है, है ना। चाहे आप अपने सपनों को छह महीने में फुलफिल कीजिए इन सारी चीजों को साथ में लेकर, या आप आगे छह साल लगाइए, या भाई साठ साल लगाइए, या आपके ऊपर है। ये होता है, हमने किया है तो हम इसको कह सकते हैं, क्योंकि पहले तो देखो जब first second third meeting attend करेंगे तो हर किसी को ये लगता है, हमें भी लगा था, है ना। पर जब हमने सीखना स्टार्ट किया, उसमें इंटरेस्ट लेना स्टार्ट किया, तभी तो ये सारी चीजें बनी। जब हमारे साथ बन सकती है तो आप लोगों के साथ भी बन सकती है। तो मैं जरूर चाहूँगी कि आप लोग उन चीज, उन बारीकियों को समझे, है ना। इसमें जैसे आपको पता ही है, जैसे सर लोगों ने बोल दिया, इसमें जैसे बहुत सारे ड्रीम को बनाने के लिए, ड्रीम को, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को, जरूरतों को बनाने के लिए इसमें कॉलम दिए गए हैं। आप उसको तो कंप्लीट कीजिए पहले, फिर देखिए आपकी ड्रीम कैसे पूरे नहीं होते। आप हमसे कहिए फिर कि हमारे ड्रीम पूरे नहीं हो रहे। जो इसमें बताया गया है, जो इसमें बताया गया, अगर हम इन सब चीजों को करते ना, रियली बात है, रियली बात है कि आप अपने सारे सारे सपनों को पूरा कर सकते हैं जो आपने देखे, है ना, स्टेप बाय स्टेप। और जो इतनी अच्छी बुक को डिजाइन किया है, इतना अपना माइंड लगाया, इतनी अच्छी चीजों को हम तक पहुंचाया, तो मैं जरूर अपने उन त्रिदेव का यहाँ पे शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, जिसमें कि संजीव सर और बॉबी सर और उसी के साथ साथ कहीं ना कहीं सालू ठाकुर सर। तो उन्हीं के माध्यम से ही ये सारी चीजें और जितने भी हमारे सीनियर अपलाइन है उन सबने यहाँ पे अपना माइंड लगाया है कि जो भी हमारी टीम है उनके पास कुछ अच्छी चीजें जाए जिससे कि वो लोग ग्रोथ तेजी से कर पाए, तो उसके लिए कहीं ना कहीं उन्होंने बनाया। तो उन सारे will to win education system के थ्रू माध्यम से जो हमारे पास ये किट पहुँची है उन सभी गुरुओं को मैं प्रणाम करती हूँ। और आप लोग खूब आगे बढ़े, खूब तरक्की करें। जिस तरीके से हमारे ड्रीम पूरे हुए हैं इसी तरीके से कहीं ना कहीं आप लोग के ड्रीम भी SHPL में पूरे हों, है ना। तो इसी शुभकामनाओं के साथ, इसी शुभकामनाओं के साथ मैं अपनी बातों को यहाँ पे विराम दूँगी और आप लोग के लिए यही विश करूँगी कि आप लोग अपनी लाइफ में सीखते हुए आगे बढ़ें। और सीखना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि जब आप फ़ील्ड में जाएँगे, यहाँ पे एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगी, जब आप फ़ील्ड में जाएँगे तो अगर आप सीखे हुए नहीं हैं और आगे सीखा सीखा हुआ पर्सन है, क्योंकि आज आपको कोई सिंगल ऐसा पर्सन नहीं मिलेगा जिसने नेटवर्किंग ना की हो। आज नेटवर्क मार्केटिंग बिज़नेस इतना ग्रोथ कर चुका है और हम सबके लिए बड़ी खुशी की बात है कि इसको कहीं ना कहीं जो हमारी गवर्नमेंट है उसने भी एक मोहर लगा दी है। इस तरीके के यहाँ पे अलग अलग उसने क्लासेस स्टार्ट किए हैं, इस तरीके से अलग अलग यहाँ पे डिग्रियाँ भी देने लगे हैं, जिसके माध्यम से कि आने वाले टाइम में डायरेक्ट सेलिंग जो बिज़नेस है वो आगे हमें ग्रोथ पे ही लेके जाएगा। इसलिए मैं ये आप सभी से कहना चाहूँगी कि आप इस इंडस्ट्री को समझें, इसकी ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज आप लोग लें। ये नॉलेज को कहीं से भी मिल जाएगी, चाहे वो बुक के माध्यम से मिल जाएगी, चाहे आपको यूट्यूब के माध्यम से मिल जाएगी, आप कहीं से भी लें इसकी नॉलेज और आप लोग अपनी लाइफ में आगे बढ़ें। तो मेरा जो सेशन है वो यहीं तक था। अभी मैंने आप सबको बोल ही दिया कि यहाँ पे अभी हमने सिर्फ़ शुरुआत करी है, बहुत आगे तक जाना है। और सभी का thanks, सभी कहीं ना कहीं जो मेरे बिज़नेस पार्टनर हैं उन सबका और पूरी will to win education system का। और thank you, thank you so much Sarvjeet sir, thank you so much will to win education system, और thank you SHPL जिसने कहीं ना कहीं आज मुझे मौका दिया कि मैं इस वेबिनार में आऊँ और अपने जो भी एक्सपीरियंस मैंने अभी तक इस इंडस्ट्री में लिए हैं उसको शेयर करूँ। तो मेरा जो एक्सपीरियंस था वो यही था कि सर, और मैं अब कॉल करना चाहूँगी सर्वजीत सर को कि वो आए और इसको आगे कंटिन्यू करें प्रोग्राम को।
Thank you ma'am, thank you so much. बहुत ही प्रैक्टिकल ज्ञान दिया है मैम आपने, और सच में एक सुपर लेडी की तरह से आपने हमें ज्ञान दिया है और बहुत अच्छा लगा, मजा आ गया सारी बातों को सुनकर। इतने प्यार से आप बोलते हो कि सुनने में मजा आ रहा था कि सुनते रहो सुनते रहो आपकी बातों को। तो thanks for that, for such a beautiful time and beautiful session. तो ये थे हमारे uh, मैडम जो जिन्होंने अपने आप को सशक्तिकरण में अपने आप को सशक्ति सशक्तिफुल बनाया है और आज वो अपना और अपने परिवार का सपना पूरा कर रही हैं। और इनका एक सपना और है कि खुद की गाड़ी खरीद कर अपनी माँ को उस गाड़ी में बिठाकर खुद ड्राइव कर करके उनको घुमाने ले जाएँ, और वो भी बहुत जल्दी पूरा होगा। इनका घर भी बहुत जल्दी बनेगा, रेनोवेट होगा, और ये सब होगा SHPL की बदौलत से। और ये एक बार तो थाईलैंड जा चुकी है और ये दोबारा फिर विदेश यात्रा पे जा रहे हैं बहुत जल्दी। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं आ, इनको thanks बोलना चाहूँगा कि यहाँ पर उनका आना, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे लिए, हमारे SHPL परिवार को इतना वक्त देना, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थी महिला, पावरफुल महिला।
अब मैं चाहूँगा आप ऑडियंस में से कोई ऐसी महिला जो अपने बारे में कुछ बताना चाहती है, कैसा लग रहा है SHPL में काम करना आपको, कैसा महसूस करते हैं SHPL में काम करना, आप में से कोई अगर बताना चाहता है, वॉलेंटियरली कोई आना चाहता है यहाँ पर, तो मैं जरूर उनको स्पॉटलाइट पे लूँगा और चंद शब्दों के साथ उनको सुनना चाहेंगे उस महिला का एक्सपीरियंस जो यहाँ पर काम कर रही है, उनको कैसा महसूस होता है SHPL में काम करते हुए। आ, तो मैं जल्दी से कोई भी आप में से इनबॉक्स में मुझे मैसेज कर सकता है जो भी यहाँ पर आकर के बोलना चाहता है। आ, जो भी महिला हमारे SHPL के परिवार में यहाँ पर आकर के बोलना चाहता है कि उनको यहाँ पर काम करते हुए कैसा महसूस होता है, क्या वो सहज है, मजा आता है, सीखने को मिलता है, और सीखने के साथ साथ सपना भी अटूट है कि यहाँ पर कुछ करके दिखाएँगे, अपने परिवार का सपना पूरा करेंगे। तो आप में से कोई भी अगर आना चाहता है तो मैं वेट कर रहा हूँ इनबॉक्स में आपके मैसेज का, आप मुझे मैसेज कर दें ताकि हाँ मैं आपको स्पॉटलाइट में ले सकूँ। चलिए, मेरे ख्याल से आ, कोई भी मुझे मैसेज नहीं कर रहा है तो कोई आना नहीं चाहता है, शायद कोई हिचकिचाहट है, बट यहाँ पर आपको एक मौका मिल रहा है अपने आप को शाइन करने का। तो मैं चाहूँगा कि अगर आप में से कोई आना चाहता है तो ज्योति मैम अगर आना चाहते हैं तो यस लिखिएगा, मैं आपको स्पॉटलाइट में लेता हूँ। ज्योति मैम अगर आप आना चाहते हैं तो यस लिखिए, मैं आपको स्पॉटलाइट में लिखता हूँ, लेता हूँ। जल्दी से आ, मुझे जवाब दीजिए। ज्योति जायसवाल मैम का मैसेज तो आया है, मैं चाहता हूँ यस लिखे तो मैं आपको जी एस शर्मा पटना, ये महिलाओं का, महिलाओं की बात कर रहा हूँ, तो मैं जी एस शर्मा जी यहाँ पे मैं चाहता हूँ जो आना चाहे, दुलाती, दुलाती जी, दौलाती, दौलाती जी आ, आप आना चाहते हैं तो मैं आपको स्पॉटलाइट पे लेता हूँ। अपना वीडियो ऑन कर लीजिए, अपना वीडियो ऑन कर लीजिए और ऑडियो ऑन कर लीजिए। मैं आपको स्पॉटलाइट पे लेता हूँ, प्लीज वीडियो ऑन कर लीजिए अगर आप आना चाहते हैं तो। शायद आ, सुन पा रहे हैं या नहीं पा रहे हैं दौलाती जी, आ, मेरी आवाज अगर आप तक पहुँच रही, शायद नहीं। ज्योति जायसवाल जी अगर आप आना चाहते हैं तो प्लीज अपना वीडियो ऑन कर लीजिए, मैं आपको स्पॉटलाइट में लेता हूं, आप आकर के अपने बारे में बताइए, SHPL में काम करना कैसा महसूस हो रहा है ये जरूर बताइए। शायद आ, मेरी आवाज आप तक पहुँच रही है या नहीं है मैं कंफर्म नहीं कर सकता, बट चले, मैंने कोशिश करी बट शायद नहीं आ रहे हैं। चले आ, तो ये थे आज हमारे साथ जुड़ने वाले निर्मला छेत्री मैम, जिन्होंने बहुत ही अच्छे से अपने बारे में, अपनी जर्नी के बारे में, SHPL के बारे में हमें बताया और बहुत ही गर्व महसूस होता है जब ऐसी महिला SHPL में सफल होती है। और आप सब के लिए एक एग्जाम्पल है कि आप सब भी SHPL इतना ख्याल रखता है और SHPL में आप सब सफल हो सकते हैं। तो आप भी जितने पुरुष हैं यहाँ पर, अपने घर की महिलाओं को मौका दीजिए कि वो भी काम करें और SHPL में अपने सपनों को पूरा कर पाए। तो कम नहीं ये किसी से, महिलाओं के बारे में बात करूं, कम नहीं ये किसी से, साबित कर दिखलाएंगी, खोल दो बंधन, बेटियां हर मंजिल पा जाएंगी। तो जो आज पुरुष भी नहीं कर सकता वो महिला ने करके दिखाया है, और खोल दो इनके बंधन और बेटियां हर मंजिल पा जाएंगी। तो इसी उम्मीद के साथ कि हम हर एक महिला का सम्मान करेंगे, उनको मौका देंगे। और आज बहुत सारी महिलाएं इतनी सफल हैं जो पुरुषों से भी आगे हैं, और SHPL में भी उनको हम इतना ताकतवर बनाएंगे कि वो हमारा नाम रोशन करें, SHPL का नाम रोशन करें। तो ये थे हमारे मैम जिन्होंने बहुत प्यार से हमें बताया, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ पर जुड़ने के लिए और इतनी सहजता से हमें सुनने के लिए। और SHPL का जो ऑफर है वो आप सभी को पता है, इसको जल्दी से, क्योंकि सितंबर क्लोज होने वाला है और सितंबर क्लोजिंग में आप सभी को इसको क्वालिफाई करना है, तो आप सभी को थोड़ी सी मेहनत और करनी है क्योंकि चंद दिन बचे हैं क्लोजिंग के, और इस क्लोजिंग में आप इससे आ, इस, इस क्लोजिंग में आप इसको अचीव करके जरूर थाईलैंड के ट्रिप को क्वालिफाई करें। Thank you, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आज इतना ही था, आपको आपसे मुलाकात होगी अगले वेबिनार में, और इसी के साथ अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। गुड नाइट, टेक केयर, शबा खैर, बाय बाय।